चार सौ रुपये प्रति किलो मिलने वाला डोडा बर्फ़ी आज हम घर पर ही बनाएँगे, बिना किसी केमिकल के और बिना कलर इस्तेमाल किए हुए इसे natural colour देंगे। कैसे वो वीडियो में पूरा देखिएगा बिना स्किप किए, तभी पता चलेगा कि कैसे इसे मैं natural colour से बनाती हूँ डोडा बर्फ़ी और किस तरीके से डोडा बर्फ़ी हमें बनाना है। Hey guys, welcome back to my channel. सबसे पहले आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। आप सभी का Shashi's Tadka Kitchen में मैं शशि बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो सबसे पहले यहाँ एक कटोरी मैंने गेहूँ ले लिया है। गेहूँ मैंने एक कटोरी भर के छोटा कटोरी का ले लिया है। सौ से डेढ़ सौ ग्राम के करीब ये गेहूँ है। सबसे पहले गेहूँ को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। उसके बाद हमें इसे चार से पाँच घंटे के लिए पानी में भिगो करके रखना है। तो यहाँ पाँच घंटे हो गए हैं। पाँच घंटे बाद ये अच्छे से फूल गया है। उसके बाद मैंने एक छन्नी में छान लिया है और एक यहाँ पर मैंने किचन टॉवेल ले लिया है और किचन टॉवेल पे गेहूँ को हम सभी रख लेंगे और इस तरीके से लपेट करके छन्नी पर रख देंगे और नीचे एक कटोरा, ताकि नीचे से हवा पास होती रहे, इसलिए हमें कटोरा लगाना ज़रूरी है। और छन्नी पर ही इसे हमें रखना है। उसके बाद इसके ऊपर से थोड़ा सा पानी छिड़क देंगे ताकि अंदर जो है नमी बनी रहे और इसे हमें एक दिन के लिए रखना है ताकि ये थोड़ा सा अंकुरित हो जाए। हमें थोड़ा सा गेहूँ को अंकुरित करके लेना है। यहाँ पर पूरे एक दिन हो गए हैं, चौबीस घंटे बाद ये हल्का सा अंकुरित हो गया है और सॉफ्ट हो गया है अंदर से। उसके बाद मिक्सी में डाल करके बिना पानी डाले ही मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है दरदरा सा। अब यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में एक चम्मच घी पहले लगा लिया है कढ़ाई में। उसके बाद जो हमने दरदरा इसे गेहूँ को ग्राइंड किया है उसे डाल करके दो लीटर यहाँ फुल फैट मैंने दूध ले लिया है। दूध डाल करके हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है सभी चीज़ों को। उसके बाद हम गैस पर चढ़ा देंगे। गैस का फ्लेम हाई रहेगा। हाई फ्लेम पर इसे चलाते हुए हमें पकाना है। अब यहाँ पर घर की ताज़ी दही मैंने चार चम्मच ले लिया है। ताज़ी दही ये घर की है, खट्टी दही मत लीजिएगा इस रेसिपी के लिए। तो पहले दो चम्मच डाल करके मैंने इसे अच्छे से देख लिया है कि ये फट रहा है कि नहीं। उसके बाद मैंने दो चम्मच इसमें दही और डाल दिया है। तो ये देखिए फटना स्टार्ट हो गया है। इस बर्फ़ी को बनाने के लिए छेने का हमें बड़ा पीस चाहिए, तो इस तरीके से जब ये फट जाए तब दही डालना बंद कर दे। मैंने सही मेजरमेंट से चार चम्मच दही लिया था, तो देखिए चार चम्मच दही में ही अच्छे से दाना पड़ गया है छेने का। तो बस इससे ज़्यादा हमें दही नहीं डालना है इसमें। और इसे लगातार चलाते हुए हाई फ्लेम पर हमें गाढ़ा होने तक पकाना है। इसे छोड़िएगा मत, नहीं तो नीचे लगने लगेगा। इसीलिए कढ़ाई जो है भारी तलवे का लीजिएगा ताकि नीचे बैठे नहीं, नहीं तो इसे छोड़ देंगे तो नीचे लगने लगेगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। अब मैंने इसे natural colour देने के लिए मैंने पचास से साठ ग्राम के करीब गुड़ डाला है। गुड़ का पाउडर मैंने अच्छे से कूट करके कर लिया था। ये मेरा पुराना गुड़ था, इसलिए मैंने इसमें कलर देने के लिए पुराना गुड़ का इस्तेमाल किया है साठ ग्राम। इस बात का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर मैं छः से सात चम्मच मैंने घी ले लिया है एक कटोरी में थोड़ा थोड़ा करके मैं पूरा घी डाल दूँगी इसमें। चलाती रहूँगी और घी डालती रहूँगी। पूरा सात चम्मच मैं घी इसमें डालूँगी थोड़ा थोड़ा करके। और एक डिब्बा मैंने ले लिया है, उसमें घी मैंने ग्रीस करके रख लिया है पहले से, जिसमें आपको डोडा बर्फ़ी जमानी है, वो पहले से ही घी लगा के रख लें और इसे छोड़ना नहीं है, चलाते रहना है। इस वक्त मैंने गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। मीडियम फ्लेम पर मैं इसे पकाऊँगी क्योंकि ये गाढ़ा हो चुका है काफ़ी। तो यहाँ पर बारीक कटा हुआ काजू डाल दिया है दो चम्मच और यहाँ पर वन फोर्थ कप मैंने ले लिया है नारियल का बुरादा। ये ईज़िली मार्केट में मिल जाता है, नहीं तो आप नारियल को कद्दूकस करके भी इसमें डाल सकते हैं, इससे टेस्ट अच्छा आता है। आप चाहे तो कद्दूकस किया हुआ नारियल खोबरा भी ले सकते हैं, उसे कद्दूकस कर ले और इसमें डाल दें। तो अब यहाँ पर देखिए मैंने गैस का फ्लेम लो कर दिया है। लो फ्लेम पर हमें लगातार चलाते हुए कढ़ाई छोड़ने तक हमें इसे पकाना है। अब इसे छोड़ना नहीं है इस स्टेज पर, इसलिए लगातार चलाते रहेंगे और जब तक जमने लायक नहीं हो जाता तब तक इसे हमें पकाना है। तो यहाँ देखिए ये धीरे धीरे कढ़ाई नीचे से छोड़ने लगा है, तो इसे लगातार चलाते हुए अभी 10 मिनट हमें और पकाना है। ये बर्फ़ी दिल्ली में, पंजाब में, कोटकपूरा का ये बहुत famous बर्फ़ी है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इस डोडा बर्फ़ी को एक बार बना करके एक महीने तक आप खा सकते हैं फ्रिज में स्टोर करके। तो आप इसे एक बार बना लीजिए त्यौहार के पहले ही और स्टोर करके रख दीजिए और फेस्टिवल पर एंजॉय करिए इसको। दीपावली आने वाला है। तो अब देखिए गैस, ये कढ़ाई पूरी तरीके से अच्छे से छोड़ने लगा है और गैस का फ्लेम अब यहाँ पर मैं बंद कर दूँगी और इसे नीचे उतार करके ठंडा करूँगी चलाते हुए, क्योंकि कढ़ाई गर्म है तो इसे चलाती रहूँगी थोड़ी देर। अब यहाँ पर जिसमें मैंने घी ग्रीस करके रखा था, अपने डोडा बर्फ़ी के बैटर को इसमें डाल देंगे और इसे चिकना कर लेंगे ऊपर से। तो सभी को मैं इसमें डाल लेती हूँ और चिकना कर लेती हूँ। इस डोडा बर्फ़ी को बनाना बहुत आसान है, बस कुछ बातों का ध्यान रखिएगा कि दही हमें खट्टी नहीं लेनी है। इसको शाइनिंग देने के लिए और मॉइस्ट बनाने के लिए हमें छः से सात चम्मच घी डालना ज़रूरी है, तो वो डालिएगा। और इसे लगातार चलाते हुए पहले हाई फ्लेम पर पकाएंगे। जब ये गाढ़ा हो जाएगा तो लो फ्लेम पर इसे हम पका करके तैयार कर लेंगे। जब तक कि ये कढ़ाई नहीं छोड़ने लगता है तब तक हमें इसे पका लेना है। अब यहाँ देखिए मैंने अपने डिब्बे में इसे सेट कर लिया है अच्छे से, तो इसके ऊपर मैं काजू के कतरन लगा दूँगी और इसे हाथों से प्रेस कर दूँगी और इसके ऊपर से डेसिकेटेड कोकोनट मैं लगा दूँगी। इस तरीके से मैं लगा करके इसे सेट कर लूँगी और हाथों से प्रेस कर दूँगी और जमने के लिए मैं इसे दो घंटे के लिए रख दूँगी। आप चाहे तो इसे बाहर भी रख सकते हैं या फ्रिज में भी इसे रख करके जल्दी से इसे सेट होने के लिए रख सकते हैं। तो मैं इसे दो से तीन घंटे के लिए रख दूँगी ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए और ठंडा होने के बाद मैं इसे कट कर लूँगी पीसेस में। तो यहाँ देखिए ये ठंडा हो चुका है, अच्छे से सेट हो चुका है। तो मैं चक्कू से इस तरीके से चौकोर शेप में कट कर लूँगी। आप मन चाहे अनुसार बड़ा छोटा कट कर सकते हैं। तो मैं जैसे मार्केट में रहता है उसी तरीके से कट कर लूँगी। तो एक ट्रे में मैं इसे काट करके सर्व कर लिया है। ये देखिए, बन करके मार्केट जैसा हलवाइयों वाला डोडा बर्फ़ी तैयार हो गया है घर पर कुछ ही सामानों से। तो इस फेस्टिवल आप भी डोडा बर्फ़ी बनाएँ और एंजॉय करें। देखा आप सबने डोडा बर्फ़ी बनाना कितना आसान है और इसमें हमने कोई केमिकल, कोई कलर नहीं डाला है, कोई glucose नहीं डाला है।
और इस बर्फ़ी को एक महीने तक फ्रिज में रख कर के खाया जा सकता है।
इसमें हमने natural colour दिया है तो इसे बनाइए और एंजॉय करिए। आज का वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। न्यू है चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। मिलते हैं कल के वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।